एक बार फिर से आ गया हूं लेके आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल और इंपॉर्टेंट वीडियो जिसका नाम है inform parents on WhatsApp about upcoming parents teacher meeting automatically. आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने स्टूडेंट्स के पेरेंट्स को इन्फॉर्म कर सकते हैं जो फ्यूचर में आपने Parents Teacher Meeting ऑर्गेनाइज की है उनके पेरेंट्स के साथ, उसके बारे में। ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी जब हम ऑटोमेट कर देंगे जूम को WhatsApp से। क्या होगा, जूम के ऊपर जाके बस आपको एक मीटिंग क्रिएट करनी है, PTM meeting, parents teacher meeting, then automatically उस मीटिंग का ज्वाइन यूआरएल, उसका पासवर्ड, वो कितने टाइम में होने वाली है, कितने बजे होने वाली है, किस तारीख को होने वाली है, सारी की सारी डिटेल्स एक अच्छे से मैसेज के साथ सेंड हो जाएंगी WhatsApp पे उनके पेरेंट्स को। ओके, जितने भी पेरेंट्स हो, चाहे वो हजारों क्यों ना हो, उन सभी को उनके WhatsApp पे जो है आपकी मीटिंग की डिटेल्स सेंड हो जाएंगी ऑटोमेटिकली। तो मैंने ये ऑटोमेशन सेट किया है और ये वीडियो मैं इसलिए लेके आया हूं कि आप भी सीख पाओ कि ये ऑटोमेशन कैसे सेट करना है। तो वीडियो बिल्कुल स्किप मत करना, क्योंकि ये ऑटोमेशन सेट करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स का आना जरूरी नहीं है और मैं पूरी प्रोसेस बताने वाला हूं कि कहां जाके क्या करना है और कैसे इस ऑटोमेशन को सेट करना है अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y, Pabbly dot com, press enter. यह है ऑफिशियल वेबसाइट, क्लिक करना होगा साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस नाउ पर, देन ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, क्लिक करके अपने वर्कफ्लो को मैं एक नाम दे दूंगा। मैं नाम दे देता हूँ जूम टू WhatsApp. मैंने एक सिंपल सा नाम दिया है, आप चाहें तो कुछ और नाम भी दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। <clears throat> वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे जूम के अंदर जब भी हम कोई न्यू मीटिंग क्रिएट करें तो ऑटोमेटिकली हमारे सारे स्टूडेंट्स के पेरेंट्स को, जिनके भी फ़ोन नंबर इस गूगल शीट्स में ऐड हैं, इन सभी के फ़ोन नंबर्स पे उस मीटिंग से रिलेटेड एक मैसेज जो है सेंड हो जाए और जिसके अंदर उस मीटिंग का लिंक भी हो, है ना। आ, सीधी भाषा में समझाऊं तो एक Parents Teacher Meeting कर रहे हैं हम और हमने एक गूगल शीट्स में सारे स्टूडेंट्स के पेरेंट्स का डेटा कैप्चर करके रखा हुआ है और जब भी हम चाहते हैं कि जैसे ही हम मीटिंग क्रिएट करें हमारे जूम में तो ऑटोमेटिकली चाहे वो हज़ारों पेरेंट्स क्यों ना हो, उन सभी को उनके WhatsApp पे हमारी तरफ से एक मैसेज चला जाए जिनके जिसके अंदर जूम मीटिंग की ज्वाइनिंग लिंक भी हो और अच्छा सा एक मैसेज भी हो, ओके, और टाइमिंग्स वगैरह भी हो। सो ऐसा करने के लिए हमें वापस आना होगा Pabbly Connect पे और यहाँ पे चूज़ करना होगा जूम को।
सर्च करके चूज़ कर लेते हैं जूम को। Okay, so and trigger event में हम चूज़ करेंगे कॉन्फ़िगर वेबहुक्स को। ओके, then Pabbly Connect ने हमें एक वेबहुक यूआरएल दिया है जिसको हम कॉपी करेंगे और इंटीग्रेट कर देंगे अपने जूम को Pabbly Connect से। यहाँ पे आप डॉक्यूमेंटेशन पे क्लिक करेंगे तो आपको इमेजेस के द्वारा Pabbly Connect समझाएगा कि कैसे आपको कनेक्ट करना है। मैं आपको वर्बली समझा देता हूँ कि कैसे करना है। सबसे पहले तो हमें अपने जूम की प्रोफाइल पे चलना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मेरी जूम की प्रोफाइल ओपन है। लेफ्ट हैंड साइड पे आऊँगा, नीचे स्क्रॉल करूँगा, यहाँ पे ऑप्शन है एडवांस्ड का, क्लिक करना है एडवांस्ड पे। देन आपको क्लिक करना है इंटीग्रेशन पे। इंटीग्रेशन पे जब आप क्लिक करोगे तो एक न्यू पेज ओपन होगा। ओके, लोड हो रहा है ये, है ना। जैसे ही लोड होगा तो एक न्यू पेज ओपन होगा, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे ओपन हो गया है। यहाँ पे ऑप्शन है go to app market place का, तो आपको क्लिक करना है go to app market place पे। ओके, देन यहाँ पे एक न्यू पेज ओपन हो गया है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कई सारे यहाँ पे ऑप्शंस हैं, है ना। नीचे स्क्रॉल करना है हमें, ऊपर आना है और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एक ऑप्शन है डेवलप का। ओके, सो आपको डेवलप पे क्लिक करना है और यहाँ पे एक और ऑप्शन है बिल्ड ऐप का, आपको क्लिक करना है बिल्ड ऐप के ऊपर। ओके, जब आप बिल्ड ऐप के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऐप बिल्ड करने के लिए कई सारे ऐप्स के ऑप्शन आएंगे। ये लोड होने के बाद आप देख पाएंगे अभी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कई सारे ऐप्स को बिल्ड करने का ऑप्शन है। हमें क्या करना है, ये जो आप देख रहे हैं जे डब्ल्यू टी, इसका फुल फॉर्म मैं बता देता हूँ आपको, जेसन वेब टोकन इसका फुल फॉर्म होता है। इसकी हेल्प से हम दो एप्लीकेशंस के बीच में एक एस्टेब्लिश कनेक्शन जो है बना सकते हैं। तो आपको इसी एप्लीकेशन को बिल्ड करना है। मैं इसको ऑलरेडी बिल्ड कर चुका हूँ, जैसा कि आप देख रहे हैं ना। आप यहाँ पे व्यू हेयर का ऑप्शन आ रहा है, आपको इस तरह का क्रिएट का ऑप्शन आएगा जब आप इस पेज पे आएंगे तो। तो आपको कुछ नहीं करना, क्रिएट पे क्लिक करना है और कुछ बेसिक सी डिटेल्स जो है ये आपसे मांगेगा एप्लीकेशन क्रिएट करते वक्त, तो आपको वो बेसिक सी डिटेल्स जो है ऐड कर देनी है और आगे सेटिंग्स पे बढ़ना है। देन जब आप वो बेसिक सी डिटेल्स जो इन्फॉर्मेशन के अंदर भरनी है ये सब फिल कर देंगे तो उसके बाद आएगा आपके पास ऐप क्रेडेंशियल्स, ठीक है। देन नीचे आपको ऑप्शन दिखेगा फीचर का, आपको क्लिक करना है फीचर पे और ये जो आप देख रहे हैं इवेंट सब्सक्रिप्शंस, इसको आपको ऑन करना है। ओके, अगर ऑन नहीं है तो आपको इसको ऑन कर देना है बिल्कुल प्रियोरिटी के साथ, चेक कर लेना है, ठीक है। देन आपको नीचे आना है और कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। ओके, सो यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं दिखा रहा है your app is activated on the account. Okay, then feature पे आपको जो है वापस आना है और यहाँ पे नीचे जो है इसको डाउन करना है। ऑन करने के बाद जब आप इसको डाउन पे करोगे तो ये आपको नीचे कई सारे जो भी आपने क्रिएट करे होंगे, अगर आपने न्यूली जो है ऐड किया है, क्रिएट किया है जेसन वेब टोक तो जेसन वेब टोकन, तो ये सब ऑप्शंस नहीं आएंगे क्योंकि ये मेरी पुरानी वेबहुक्स है, इनमें से एक को मैं डिलीट कर देता हूँ, है ना। देन ऐड इवेंट सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन आएगा आपको, तो आपको क्लिक करना है ऐड इवेंट सब्सक्रिप्शन पे, ठीक है। देन यहाँ पे आपको अपने सब्सक्रिप्शन का एक नाम दे देना है, तो मैं नाम दे देता हूँ WhatsApp Cloud API, cloud API integration. Okay, मैंने नाम दे दिया WhatsApp cloud API integration, आप कुछ और भी दे सकते हैं। देन यहाँ पे event notification end point URL के अंदर आपको Pabbly Connect ने जो वेबहुक यूआरएल दिया है उसको कॉपी करके पेस्ट कर देना है सिंपली। ओके, देन आपको नीचे आना है और ऐड इवेंट पे क्लिक करना है और चूज़ कर लेना है अपना इवेंट जो भी आप करने वाले हैं। ओके, सो मैं मेरा जो इवेंट है मैं चाहता हूँ कब ट्रिगर काम करे, जब भी कोई मीटिंग क्रिएट हो तो मैं चूज़ कर लूँगा meeting has been created. Then click करूँगा डन पे। ओके, देन क्लिक कर दूंगा सेव पे और उसके बाद क्लिक करूँगा कंटिन्यू पे। ओके, सो ऐप एक्टिवेट हो गया है, चल के चेक करते हैं। यस, Pabbly Connect के पास भी शो हो रहा है waiting for webhook response. Means अभी जब भी आप आपके जूम के अंदर कोई न्यू मीटिंग क्रिएट करोगे तो ऑटोमेटिकली आपकी जो डिटेल्स है मीटिंग्स की वो सारी की सारी Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर कर लेगा। तो चलिए हम एक बार मीटिंग जो है क्रिएट करते हैं चल के हमारे जूम के अंदर, है ना। बैक करता हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं वापस हम हमारी प्रोफाइल पे आ गए हैं। अब हम क्लिक करेंगे मीटिंग्स पे और एक न्यू मीटिंग जो है क्रिएट करेंगे। देन चल के चेक करेंगे Pabbly Connect उस मीटिंग की डिटेल्स कैप्चर करता है या नहीं। सो मैं यहाँ पे स्केड्यूल करता हूँ मीटिंग, स्केड्यूल मीटिंग पे क्लिक करके। ओके, लोड हो रहा है और यहाँ पे मैं टॉपिक दे देता हूँ PTM means parents teacher meeting for class twelfth. ठीक है, मैंने एक सिंपल सा नाम दे दिया है, आप आपको जो भी नाम देना हो आप वो नाम दे सकते हैं। व्हेन कब होने वाली है तो हमसे डेट पूछ रहा है, तो यहाँ पे आप डेट जो है सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं जो डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ वो है ट्वेंटीथ ऑफ जून। ओके, है ना, और ये चालू होगी हमारी टू पी एम से जो है वन आवर में ख़त्म हो जाएगी। ओके, है ना, नीचे आ जाएंगे, टाइम जोन यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मेरा बाय डिफ़ॉल्ट सिलेक्टेड है कोलकाता न्यू दिल्ली, तो मैं यही रहने देता हूँ, है ना। देन नीचे आ जाता हूँ और यहाँ पे meeting ID generally generate automatically पे आपको रहने देना है। टेम्पलेट वगैरह ये सब आप अगर करना चाहते हैं तो कीजिए। ओके, देन नीचे सिंपली आके आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है सेव पे। ओके, ऑन कर देना है इनको भी, ठीक है, और क्लिक करना है सेव पे। जब आप सेव पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो मीटिंग है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगी। जैसा कि आप देख रहे हैं स्केड्यूल हो गई है हमारी मीटिंग, जिसका नाम है पीटीएम फॉर क्लास ट्वेल्थ, जो कि ट्वेंटीथ ऑफ जून को दो टू पी एम पर जो है स्टार्ट हो जाएगी। ओके, आके चेक करते हैं। यस, Pabbly Connect ने यहाँ पे सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड कर लिया है और सारी डिटेल्स Pabbly Connect ने कैप्चर कर ली हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं जो मैंने नाम दिया था आ, सेम नाम है, और नीचे आ जाऊंगा तो ड्यूरेशन भी आप देख पा रहे हैं एक घंटे की है। ओके, और नीचे आ जाऊंगा तो मुझे यहाँ पे और भी डिटेल्स मिल जाएंगी। पासवर्ड जैसा कि आप देख रहे हैं ये हमारे पास पासवर्ड है मीटिंग को ज्वाइन करने का, और ये है ज्वाइनिंग यूआरएल, मीटिंग को ज्वाइन करने डायरेक्ट इस यूआरएल से हम सीधे मीटिंग पे पहुंच जाएंगे। ओके, और ये पासवर्ड लगेगा। तो हमारे पास सारी की सारी डिटेल्स आ गई हैं मीटिंग से रिलेटेड, मींस कनेक्शन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है जूम और Pabbly Connect के बीच का। अब हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमारे सारे पेरेंट्स को, जितने भी स्टूडेंट्स के पेरेंट्स हैं, जिनके भी ये WhatsApp नंबर है, उन सभी को इस मीटिंग की डिटेल सेंड हो जाए उनके WhatsApp पे। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बताता हूँ कि अगर आप सिर्फ पेरेंट्स टीचर मीटिंग्स वगैरह के लिए, स्कूल से रिलेटेड काम के लिए ही ये जूम का अपना एप्लीकेशन यूज़ करेंगे तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप और अदर वर्क्स के लिए भी जूम एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं मीटिंग्स वगैरह क्रिएट करने के लिए, तो आप क्या करना, एक फ़िल्टर जो है लगा देना। फ़िल्टर लगाने से क्या होगा, फ़िल्टर लगाने से ये होगा कि सिर्फ इस मीटिंग के लिए जिसका नाम है PTM for class twelfth, सिर्फ इसी मीटिंग के लिए जो है आपका वर्कफ्लो रन करेगा और इन सभी को मैसेज सेंड हो जाएगा जिनके भी ये WhatsApp नंबर हैं, जो भी आपके स्टूडेंट्स के पेरेंट्स हैं, इन सभी को। अदरवाइज़ अगर आप फिल्टर नहीं लगाएंगे तो आपको, आप कोई भी मीटिंग क्रिएट करेंगे, सिर्फ यही नहीं, अगर आप समझ लीजिए कि कोई बिजनेस मीटिंग भी क्रिएट करते हैं अपने जूम पे, तो भी इन सभी पेरेंट्स को मैसेज जाते रहेंगे जब तक मीटिंग क्रिएट होगी। तो ऐसा तो हमें नहीं करना है, हमें सिर्फ पीटीएम के लिए उनको मैसेज सेंड करना है, बार-बार नहीं करना है, एक ही बार मैसेज सेंड करना है। तो ऐसा करवाने के लिए हमें क्या करना होगा, Pabbly Connect पे आके जो है Pabbly Connect के ग्रेट फीचर का यूज़ करना होगा, प्लस बटन पे क्लिक करके, जिसका नाम है फिल्टर। ओके, सर्च किया, चूज़ कर लिया फिल्टर को। ओके, देन यहाँ पे सिलेक्ट लेबल के अंदर आपको चूज़ कर लेना है अपना जो टॉपिक है। ओके, ये रहा topic PTM for class twelfth. Okay, इसको चूज़ कर लेना। देन इक्वल्स टू में सेम चीज़ लिख देना है, PTM, PTM for class twelfth. Okay, same चीज़ लिख देना है, है ना। इसका मतलब ये हुआ कि जब टाइटल के अंदर PTM for class twelfth equals to value PTM for class twelfth होगी, तब ही ये वर्कफ्लो आगे रन करेगा और मैसेज सेंड होंगे सभी पेरेंट्स को, अदरवाइज नहीं होंगे। ओके, है ना। सीधा सीधा मतलब ये है कि जब आप ये नाम दोगे तभी ये वर्कफ्लो रन करेगा, अपने अपनी मीटिंग को जब आप ये नाम दोगे तभी ये वर्कफ्लो रन करेगा, अदरवाइज ये वर्कफ्लो रन नहीं करेगा। ओके, ठीक है, क्लिक करता हूँ सेवन साइन टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कंडीशन ट्रू है, क्योंकि अभी जो नाम है हमारे टॉपिक का, हमारी मीटिंग का, उसका नाम है PTM for class twelfth, that's why अभी ये ऑटोमेशन काम करेगा। ओके, सो अभी हमने इतना तो कर दिया है। अब हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि WhatsApp पे मैसेज सेंड हो जाए सभी हमारे किनको, हमारे पेरेंट्स, हमारे स्टूडेंट्स के पेरेंट्स को। ओके, सो उससे पहले हमारे पास यहाँ पे जो टाइम आया है, जैसा कि आप देख रहे हैं स्टार्ट टाइम, डेट और टाइम ये दोनों साथ में और एक अलग फॉर्मेट में, जो कि एक नॉर्मल इंसान को समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। तो सबसे पहले तो हम डेट और टाइम अलग कर लेते हैं, है ना। डेट और टाइम अलग करने के लिए पहले हमें इसको सही फॉर्मेट में लाना होगा। सो सही फॉर्मेट में लाने के लिए हम Pabbly Connect के ग्रेट फीचर का यूज़ करेंगे जिसका नाम है डेट टाइम फॉर्मेटर। सर्च किया, डेट टाइम फॉर्मेटर को चूज़ कर लिया। देन एक्शन इवेंट में हम चूज़ करेंगे format date with time zone को, है ना। क्लिक करेंगे कनेक्ट पे, देन उसके बाद यहाँ पे डेट ऐड कर देंगे जिसका भी टाइम जोन हमें ऐड करना है। ओके, सो डेट हमें कहाँ से मिलेगी? आ, हमें यहाँ से मिल जाएगी जो डेटा मिला है Pabbly Connect को, ये डेट हमें यहाँ पे कर देनी है इस ब्लैंक फील्ड में ऐड। सो ऐसा करने के लिए एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसका नाम है मैपिंग। मैपिंग से हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजिली ऐड कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करेंगे तो नीचे ऑप्शन आएगा हमारी प्रीवियस एप्लीकेशंस का। सबसे ऊपर टॉप पे जूम है जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन है, जूम पे क्लिक करना है, देन सारा डेटा ओपन हो जाएगा। ये रही स्टार्ट डेट टाइम, ओके, तो आपको इसको क्लिक करना है और ऐड कर देना है। सिंपल, इसी प्रोसेस को कहते हैं मैपिंग। जितनी इजी और सिंपल है उतनी इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि अगर आप डेटा मैप नहीं करेंगे तो आपका ऑटोमेशन परफेक्टली रन नहीं करेगा। तो जहाँ जहाँ मैं डेटा मैप कर रहा हूँ वहाँ वहाँ आपको भी डेटा मैप करना ज़रूरी है, ठीक है। चलिए नीचे आ जाता हूँ। फ्रॉम फॉर्मेट यहाँ पे जो है वैसा का वैसा रहने देंगे। टू फॉर्मेट के अंदर जो है हम चूज़ कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग फॉर्मेट। ओके, सो मैं चूज़ कर लेता हूँ यहाँ पे, और नीचे आके और नीचे देखता हूँ मैं M M D D Y Y वाला एक फॉर्मेट है हमारा। ओके, सो ये वाला फॉर्मेट जो है मुझे सही लग रहा है, या फिर ये वाला भी चूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो ये वाला फॉर्मेट जो है मैं चूज़ कर लेता हूँ, है ना, ये वाला M M D D Y Y H H M M S S. Okay, ये वाला फॉर्मेट मैं चूज़ कर लेता हूँ। देन यहाँ से फ्रॉम टाइम जोन जो है मैं चूज़ कर लूँगा। हमारा फ्रॉम टाइम जोन है एशिया, जहाँ से कोलकाता नहीं मुंबई दिल्ली है शायद, एक second, Asia slash Kolkata choose कर लिया, ठीक है। Time zone to time zone हमें जो चाहिए वो भी हमें एशिया कोलकाता में ही चाहिए time zone. Okay, Kolkata choose कर लिया। देन क्लिक करेंगे save and send test request पे, तो हमें जो डेट है वो सक्सेसफुली मिल जाएगी। जैसा कि आप देख रहे हैं ये डेट हमें यहाँ पे मिल गई है, जून ट्वेंटी सुबह साढ़े आठ ए एम की जो है हमारी मीटिंग है। एक एक बार हम देख लेते हैं, यहाँ पे टू पी एम है, कोलकाता, मुंबई कोलकाता न्यू दिल्ली वाला टाइम जोन है एक्चुअली, तो यहाँ पे हमें वही चूज़ करना होगा, है ना। ओके, सो सब भूल जाइए, यहाँ पे आपको सिर्फ आना है और यहाँ पे आपको चूज़ कर लेना है फ्रॉम टाइम जोन में E T C U T C. क्यों करना है ऐसा? क्योंकि यहाँ पे जो टाइम आता है हमारे पास वो यू टी सी फॉर्मेट में आता है। ओके, दैट्स वाई हमने फ्रॉम टाइम जोन जो है चूज़ कर लिया E T C U T C. Then to time zone के अंदर एशिया कोलकाता और क्लिक करेंगे सेवन सेंट पे, तो हमें हमारा जो टाइम है वो सक्सेसफुली मिल गया है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। ओके, सो टाइम मिल गया है, डेट मिल गई है और हमें पी एम ए एम भी मिल गया है। सो अब हमें क्या करना है, इनको अलग अलग करना है। सो अलग अलग करने के लिए स्प्लिट करना होगा। स्प्लिट करने के लिए प्लस बटन पे क्लिक करके टेक्स्ट फॉर्मेटर का यूज़ करेंगे। Pabbly Connect का काफ़ी अच्छा फीचर है।
ओके, एक्शन इवेंट पे क्लिक करने के बाद चूज़ करेंगे स्प्लिट टेक्स्ट को, देन क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। उसके बाद यहाँ पे मैप कर देंगे हमारी जो डेट हमें मिली है डेट टाइम फॉर्मेटर से, ये रही, मैप कर दी सिंपल। देन सेपरेटर क्या लगाना है तो ये हमसे पूछ रहा है, तो ये जो बीच में स्पेस है ना इसको हम सेपरेटर बना देते हैं। ओके, तो स्पेस कॉपी कर लेंगे नीचे जो लिखा है और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। देन ऑल सेगमेंट के अंदर ऑल चूज़ कर लेंगे और क्लिक करेंगे सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। तो डेट टाइम और हमारा जो ए एम पी एम है वो हमें अलग अलग जो है मिल गया है। ओके, सक्सेसफुली। तो डेट टाइम वगैरह वगैरह ये सारी चीज़ें भी हमें अलग अलग मिल गई हैं। अब हमारे पास सारी डिटेल्स हैं हमारे जो पेरेंट्स हैं स्टूडेंट्स के उनको सेंड करने के लिए डेट भी है, टाइम भी है और ए एम पी एम भी है। और ऊपर आ जाते हैं तो हमारे पास और भी जो मीटिंग की डिटेल्स, पासवर्ड जैसे कि आप देख रहे हैं और ज्वाइन यू आर एल, सारी डिटेल्स लगभग आ गई हैं। तो अब हम चाहते हैं कि WhatsApp पे मैसेज सेंड करना है, लेकिन पहले हमें डेटा चाहिए होगा सारे पेरेंट्स का। सो सारे पेरेंट्स का डेटा है इस गूगल शीट्स में जिसका नाम है Saint Xavier high secondary higher secondary school. Okay, इसके अंदर सारे पेरेंट्स के मोबाइल नंबर है, WhatsApp नंबर है। तो सबसे पहले तो इस गूगल शीट्स को इंटीग्रेट कर लेंगे। प्लस बटन पे क्लिक करके चूज़ कर लूँगा गूगल शीट्स को, सर्च किया, चूज़ कर लिया। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा गेट रोज़ को, उसके बाद क्लिक करूँगा कनेक्ट पे, देन ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Google Sheets पे। ओके, देन अपना गूगल अकाउंट चूज़ कर लूँगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Continue पे क्लिक कीजिए। ओके, सो जैसा कि आप देख रहे हैं सक्सेसफुली कनेक्टेड है मेरा गूगल शीट्स अब Pabbly Connect से। ओके, कनेक्टेड शो हो रहा है। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड है ये सिलेक्ट स्प्रेडशीट की, तो यहाँ से मुझे अपनी स्प्रेडशीट सेलेक्ट कर लेना है जिसका नाम है सेंट जेवियर। ओके, तो यहाँ पे सर्च करूँगा, ये रही Saint Xavier high secondary school. Okay, choose कर ली स्प्रेडशीट। शीट कितनी है, एक ही शीट है, क्लास सिक्स नाम है जिसका, तो उसको ही चूज़ कर लूँगा मैं, बाय डिफ़ॉल्ट चूज़ है वो। ओके, रेंज, अब मुझे यहाँ पे रेंज बतानी है Pabbly Connect को, तो रेंज बताने का एक तरीका होता है, है ना। जैसे कि मैं आपको बताऊं कि आपको यहाँ से लेके यहाँ तक के लोगों को, यहाँ तक के लोगों का डेटा कैप्चर करवाना है, तो आपको ये फॉर्मूला लिखना होगा A two colon E eighteen. Okay, इसका मतलब ये हुआ ए कॉलम सेकेंड रो और ई कॉलम एटीन्थ रो। तो हमें क्या करना है, हमें ये फॉर्मूला कॉपी कर लेना है, आना है Pabbly Connect पर, यहाँ पे पेस्ट कर देना है। लेकिन मैं चाहता हूँ कि इस गूगल शीट्स के अंदर जितने भी लोग अभी ऐड हैं उनका भी डेटा कैप्चर करे Pabbly Connect, उनको भी मैसेज सेंड करे, और अगर फ्यूचर में मैं और लोगों को भी ऐड कर देता हूँ और लोगों के फ़ोन नंबर भी ऐड कर देता हूँ, तो उनको भी उनके WhatsApp पे मैसेज सेंड करे और उनका भी डेटा कैप्चर करे। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, ई की जो मैंने रेंज बताई है वो मुझे नहीं बताना, सिर्फ ई लिख देना है। Okay, A two colon E लिख देना है, ई के बाद की मुझे कोई रेंज नहीं बताना। ये तो बता दिया कहाँ से डेटा पिक करना है, लेकिन ये नहीं बताया कि कहाँ तक करना है। तो Pabbly Connect पूरा का पूरा डेटा कैप्चर करेगा। अगर आप फ्यूचर में कुछ और भी ऐड कर देते हैं तो वो भी डेटा ऐड होगा। ओके, सिंपल रिस्पॉन्स को ऑफ करेंगे और क्लिक करेंगे save and send test request पे, तो हमारे पास सारा डेटा आ जाएगा उस गूगल शीट्स का। जैसा कि आप देख रहे हैं पूरा का पूरा डेटा आ गया है, लेकिन ये डेटा अरे फॉर्मेट में आया है और अरे फॉर्मेट में डेटा अभी हमारे किसी काम का नहीं है। तो इस डेटा को काम का बनाने के लिए Pabbly Connect के एक फीचर का यूज़ करना होगा जिसका नाम है इटरेटर। इटरेटर की हेल्प से हम इस डेटा को सेग्रीगेट कर लेंगे और ये डेटा हमें कॉलम वाइज मिल जाएगा। जस्ट क्लिक करेंगे save and send test request पे, तो जैसा कि आप देख रहे हैं रोल नंबर के आगे रोल नंबर, स्टूडेंट नेम के आगे नेम, पेरेंट के आगे पेरेंट, मोबाइल नंबर के आगे मोबाइल नंबर और एड्रेस के आगे एड्रेस। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे फर्स्ट रो का डेटा आ गया है। तो आप बोलेंगे तो सिर्फ एक ही इंसान का आया है, तो आपको सिर्फ एक इंसान के साथ ये प्रोसेस करके दिखानी है। देन Pabbly Connect जितने भी इस गूगल शीट्स के अंदर अभी कॉन्टैक्ट ऐड हैं, पेरेंट्स के नंबर, फ़ोन नंबर और उनके नाम ऐड हैं, और फ्यूचर में जितने भी होंगे उन सभी के साथ ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली कर लेगा। दैट्स वाई डोंट वरी, ठीक है। नीचे आ जाइए, हमारे पास डिटेल्स आ गई हैं। अब हमें क्या करना है, अब हमें WhatsApp पे मैसेज सेंड करना है। सो WhatsApp पे मैसेज सेंड करने के लिए हम अपनी लास्ट एप्लीकेशन में चूज़ कर लेंगे WhatsApp Cloud API को। सर्च किया, चूज़ कर लिया WhatsApp Cloud API को। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करेंगे सेंड टेम्पलेट मैसेज को, क्लिक करेंगे कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए। उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए token, permanent access token, phone number ID और WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी। तो ये तीनों आपको आपके WhatsApp Cloud API का सेटअप आपने जहाँ पे किया था वहाँ पे मिल जाएंगे। तो ये रहा, मैंने जहाँ पे WhatsApp Cloud API का सेटअप किया था। आपने अगर अभी तक सेटअप नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक वीडियो का लिंक लगा दिया है, जाके चेक कर लेना। मैंने पूरा वीडियो बनाया है, फुल सेटअप करना सिखाया है, तो आप भी कर लेना, ठीक है। दूसरी चीज़, ये हमें जो एक्सेस टोकन देता है वो टेम्परेरी होता है, जो कि एक दिन में एक्सपायर हो जाता है, तो ये हमारे किसी काम का नहीं होता है। इसीलिए मैंने एक और वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगाया है जिसमें मैंने सिखाया है कि आप कैसे परमानेंट एक्सेस टोकन क्रिएट कर सकते हो। परमानेंट एक्सेस टोकन क्रिएट करने के बाद उसको सेव कर लेना और जब भी कनेक्शन करने आओ तो टोकन वाली फील्ड में उस एक्सेस टोकन को पेस्ट कर देना। देन फ़ोन नंबर आईडी और WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी आपको यहीं पे मिल जाएंगी। नीचे स्क्रॉल करोगे तो ये रही फ़ोन नंबर आईडी और ये रही WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी। तो यहाँ से दोनों को कॉपी करके यहाँ पे आना, डाल देना और क्लिक करना सेव पे, तो आपका कनेक्शन सक्सेसफुली हो जाएगा। मैं एक बार कनेक्शन बना चुका हूँ, दैट्स वाई अपने पुराने कनेक्शन का ही यूज़ करूँगा। आप भी एक ही बार कनेक्शन बनाना और फिर पुराने कनेक्शन का यूज़ करते रहना, सिंपल, ठीक है। नीचे आ जाता हूँ टेम्पलेट नेम के ऊपर। ओके, सो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करता हूँ तो कई सारे नाम आने लगते हैं। तो ये मेरी टेम्पलेट्स के नाम है। Pabbly Connect मुझसे पूछ रहा है कि सर आप किस टेम्पलेट का यूज़ करना चाहेंगे इस ऑटोमेशन के अंदर। तो मैं जिस टेम्पलेट का यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है पीटीएम अलर्ट। ओके, सो इसको मैं चूज़ कर लूँगा और साथ ही साथ आपको इंट्रोड्यूस भी करा दूंगा अपनी टेम्पलेट से। तो ये मेरा WhatsApp मैनेजर ये ओपन हो गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये कहाँ से ओपन होगा बता देता हूँ। आपके क्लाउड एपीआई के सेटअप पे आना, सेकंड स्टेप लिखा है, क्लिक here पे क्लिक करोगे तो आपका WhatsApp मैनेजर ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप आपकी टेम्पलेट्स क्रिएट कर सकते हो। ये जो आप देख रहे हैं ये सारी टेम्पलेट्स मैंने खुद अपने हाथों से क्रिएट करी हैं।
अगर आपको भी क्रिएट करना होगी, क्रिएट करना है तो क्लिक कीजिए क्रिएट मैसेज टेम्पलेट पे। और डिटेल्स में जानना है टेम्पलेट के बारे में तो WhatsApp Cloud API वाले वीडियो के अंदर सिखाया है कि कैसे टेम्पलेट्स आप क्रिएट कर सकते हैं और क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं, तो जाके चेक कर लेना, आपको क्लियरिटी आ जाएगी। सो, आज की जो टेम्पलेट है जैसे कि मैंने बताया जिसका नाम है पीटीएम अलर्ट, वो टेम्पलेट मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये रही पीटीएम अलर्ट नाम की टेम्पलेट। टेम्पलेट एक्चुअल में एक मैसेज होता है जो आपने पहले से टाइप करके रखा होता है, जब भी आपको ज़रूरत पड़ रही होती है आप उसको सेलेक्ट करके सेंड कर देते हैं। कुछ इस तरह का मैसेज होगा। हेलो के बाद आएगा आपके पेरेंट का, आपके पेरेंट का नहीं सॉरी स्टूडेंट के पेरेंट का नेम, जिसको भी हम मैसेज सेंड कर रहे हैं उसका नाम यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे मैंने नाम इसलिए स्पेसिफाई नहीं किया क्योंकि नाम हर मैसेज में चेंज होगा, हर स्टूडेंट के पेरेंट का नाम अलग होगा, दैट्स वाई मैंने इसको वेरिएबल बनाया है। तो आपके मैसेज के अंदर भी जो भी वर्ड्स हर मैसेज में चेंज होने वाले हैं आप उनको मेरी तरह इसी तरह से वेरिएबल बना दीजिएगा। अगर एक ही वर्ड है तो यहाँ पे वन लिखिए, और अगर दूसरा वर्ड भी आपका वेरिएबल है तो टू लिखिए, इस तरह से थ्री लिखिए, और जितने भी वर्ड्स आपके वेरिएबल होने वाले हैं, जितने भी वर्ड्स चेंज होने वाले हैं उनको ऐसे one two three four six करके ऐड कर दीजिए अपने टेम्पलेट में। तो इस तरह का मैसेज है। हेलो, हेलो के बाद पेरेंट का name, okay. Saint Xavier school invites you to its next quarterly meeting on, यहाँ पे डेट आ जाएगी, एट, एट के बाद यहाँ पे टाइम आ जाएगा। This meeting will take place virtually using Zoom. There will also be a call in option for those without computer and video access. Join uh, Zoom meeting through the link below. Meeting link, यहाँ पे जो मीटिंग लिंक मैंने आपको दिखाई थी, जो मैंने बताया था जिससे ज्वाइन कर सकते हैं पेरेंट्स, वो लिंक और मीटिंग आईडी यहाँ पे आ जाएगी। मीटिंग आईडी भी हमारे पास है, ओके। और यहाँ पे पासवर्ड, जैसे कि मैंने दिखाया था आपको, जो हमें जूम से मिला था फर्स्ट स्टेप में पासवर्ड, वो यहाँ पे ऐड हो जाएगा। Note, in order to make this link clickable please save this number first, regards principal. Okay, so ये नोट जो मैंने अपनी टेम्पलेट में लगाया है, ये मैंने अपने सभी यूज़र्स के लिए लगाया है जिनको भी मैं मैसेज सेंड करूंगा। तो आप भी जब टेम्पलेट क्रिएट करो तो ये नोट ज़रूर लगा देना, क्योंकि क्या होता है जब नए नंबर से WhatsApp पे मैसेज आते हैं तो वो उसके अंदर अगर कोई लिंक्स होती हैं उस मैसेज के अंदर तो वो लिंक क्लिकेबल नहीं होती जब तक आप फ़ोन के अंदर उस नंबर को सेव नहीं कर लेते। तो ये एक इन्फॉर्मेशन के लिए आप नोट लगा देना, जिससे कि जिनको भी आप मैसेज सेंड कर रहे हैं उनको समझने में आसानी हो जाए और वो फ़ोन नंबर सेव करें और तुरंत जो लिंक्स हैं जूम की, जैसे कि मीटिंग की लिंक है, उस पर क्लिक करके वो लोग अपना लिंक ज्वाइन कर सकें मीटिंग। ठीक है, तो समझ गए होंगे आप। आके मैं चूज़ कर ही लिया मैंने पीटीएम अलर्ट नाम की टेम्पलेट, इन दोनों को वैसा ही रहने देना है। देन नीचे आना है, तो अब अभी हमें चाहिए रेसिपिएंट मोबाइल नंबर, जिसको हम मैसेज सेंड करने वाले हैं उसका मोबाइल नंबर इस ब्लैंक फील्ड में हमें ऐड करना है, मैप करना है। ओके, सो मैप करना है, हमें पता है कहाँ से मिलेगा पेरेंट का मोबाइल नंबर, इस गूगल शीट से, और गूगल शीट्स को हम कनेक्ट कर चुके हैं। तो क्लिक करेंगे ब्लैंक फील्ड पे, ये रहा गूगल शीट्स। लेकिन गूगल शीट से जो डेटा मिला था वो हमें अरे फॉर्मेट में मिला था, इटरेटर से हमें डेटा मिला था सिंपल फॉर्मेट में। तो इटरेटर पे क्लिक करेंगे और ये रहा पेरेंट का मोबाइल नंबर।
क्लिक करके इसको यहाँ पे मैप कर देंगे। तो जैसा कि आप नीचे देख रहे हैं एग्जाम्पल में दिया है नाइन वन होना ज़रूरी है, without plus sign country code चाहिए। तो मैंने पहले ही जब गूगल शीट्स में अपने स्टूडेंट्स के पेरेंट्स के नंबर ऐड करे थे तो उसके अंदर नाइन वन ऐड कर दिया था। तो आप भी यही प्रोसेस करना, क्योंकि यहाँ नाइन वन ऐड करना ज़रूरी है, अगर नहीं करेंगे तो मैसेज सेंड नहीं होगा। ओके, सो मैप कर दिया है यहाँ पे। अब आ जाता हूँ नीचे, बॉडी फील्ड वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। तो ये क्या है, ये आपकी टेम्पलेट के अकॉर्डिंग इनमें आपको डेटा जो है मैप करना है। तो यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे मैंने छः वेरिएबल्स बनाए, दैट्स वाई यहाँ पे आप देख पा रहे हैं छः के छः बॉडी फील्ड्स आए। तो यही टेम्पलेट के अंदर जो यहाँ पे वर्ड्स ऐड होने वाले हैं वही वर्ड्स आपको इन ब्लैंक फील्ड्स में ऐड करने हैं, मैप करने हैं। ओके, सो फर्स्ट वाली के अंदर आएगा, एग्जाम्पल दिया है साफ साफ, रॉजर बिन्नी मीन्स नाम आएगा, है ना। हेलो के बाद फर्स्ट वाले बॉडी फील्ड के अंदर नाम आएगा। ओके, सो नाम मैप कर देते हैं पेरेंट का। ओके, हमें मिल जाएगा इटरेटर से, है ना। ये रहा, ये रहा स्टूडेंट नेम और ये रहा parents name. Okay, so parents को हम भेज रहे हैं लिंक, तो पेरेंट का नाम मैप कर दिया सिंपल। बॉडी फील्ड टू के अंदर जो है हम मैप कर देंगे यहाँ पे डेट। ओके, सो डेट हमें मिल जाएगी स्प्लिट टेक्स्ट से, जैसे जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे डेट अलग कर दी थी हमने, टाइम अलग कर दिया था, पीएम अलग कर दिया, तो इसी वजह से किया था मैंने कि अलग अलग, ओके, टेम्पलेट में ऐड करने के लिए। तो ये रही डेट, क्लिक करके मैप कर दी, सिंपल, है ना। यहाँ पे डेट ही मैप होगी। Saint Xavier school invites you to its next quarterly meeting on, date आएगी सेकंड वाले के अंदर और मैंने डेट मैप कर दिया। थर्ड वाले में क्या आएगा, एट टाइम आएगा यहाँ पे, दिस मीटिंग विल टेक, और फोर्थ वाले में क्या आएगा, मीटिंग लिंक। ओके, सो इसी तरह से हम तीनों मैप कर देते हैं चल के। थर्ड वाले में टाइम मैप करना है। ओके, सो टाइम भी हमें स्प्लिट टेक्स्ट से मिलेगा, ये रहा स्प्लिट टेक्स्ट, ये रहा टाइम टू, और यहाँ पे स्पेस देके पीएम। ओके, ये रहा पीएम, मैप कर दिया, ठीक है, टाइम। अब नीचे आ जाता हूँ बॉडी फील्ड फोर के अंदर क्या चाहिए, मीटिंग लिंक, है ना। बॉडी फील्ड फोर में जैसा कि आप देख रहे हैं मीटिंग लिंक हमें ऐड करनी है। Okay, so body field four के अंदर मीटिंग लिंक ऐड कर देते हैं। जूम से मिलेगी मीटिंग लिंक, नीचे स्क्रॉल करेंगे और करेंगे तो ये रही ज्वाइन यूआरएल, यही मीटिंग लिंक है, क्लिक करके मैप कर देना है सिंपली, ठीक है, मैप कर दिया। देन नीचे आएंगे बॉडी फील्ड फाइव के अंदर, तो इसके अंदर क्या है, मीटिंग आईडी है आई थिंक, है ना। नीचे स्क्रॉल करता हूँ, ये रही meeting ID. Okay, so meeting ID भी हमें जूम से ही मिल जाएगी, है ना। मीटिंग आईडी यहाँ पे हम देख लेते हैं कहाँ है, प्ले लोड, ये रही हमारी मीटिंग आईडी। ओके, आईडी ये रही, क्लिक करके मैप कर दी सिंपल। और भी यहाँ पे आईडीज़ हैं, ये object ID, okay sorry meeting ID ये है आपकी, ऑब्जेक्ट आईडी जो है इसको आपको हटा देना है। ओके सिंपल, ठीक है, ये हमने मैप कर दी meeting ID. Okay, body field six के अंदर चाहिए हमें पासवर्ड, आई थिंक, है ना, चेक करते हैं बॉडी फील्ड सिक्स में, यस पासवर्ड लगेगा। सो यहाँ पे पासवर्ड मैप कर देंगे, पासवर्ड भी जूम से मिलेगा। नीचे स्क्रॉल करेंगे और स्क्रॉल करेंगे, ये रहा पासवर्ड, ऑब्जेक्ट पासवर्ड, क्लिक करके मैप कर दिया, सिंपल। अब मैं जैसे ही क्लिक करूंगा save and send test request पे तो ऑटोमेटिकली इस WhatsApp नंबर पे एक मैसेज जो है सेंड हो जाएगा, as a test message send होगा, जो कि प्रूफ होगा इस बात का कि ऑटोमेशन सेट हो गया है। तो इसका जो WhatsApp वेब है मैंने अपने पीसी के अंदर ओपन करके रखा है ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ कि मैसेज जाता है कि नहीं। तो आ जाता हूँ नीचे और क्लिक करता हूँ save and send test request पे। देन जाके चेक करूँगा किसके WhatsApp पे, हमारे सुरेंद्र शाह के WhatsApp पे कि उनको एक मैसेज जो है मिला है या नहीं। ओके, तो जैसा कि आप देख रहे हैं एक मैसेज आ गया है सक्सेसफुली। ओपन करके देख लेते हैं। Hello Surendra Shah, Saint Xavier School invites you to its next quarterly meeting on this date, this time. This meeting will take place uh, virtually using Zoom. There will also be a call in option for those without computer slash video access. Join Zoom meeting through the link below. ये रही मीटिंग की लिंक, है ना। जैसे कि मैंने बताया था नए अननोन नंबर से मैसेज आता है तो लिंक क्लिकेबल नहीं होती है। WhatsApp वेब के अंदर सिर्फ मैं यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दूंगा तो ही लिंक क्लिकेबल हो गई है, लेकिन फ़ोन के अंदर हमें सेव करना पड़ता है फ़ोन नंबर को, तब लिंक क्लिकेबल होती है। तो इस पर जैसे ही क्लिक करूँगा सीधे मीटिंग पे पहुँच जाऊँगा। ये रही मीटिंग आईडी और ये रहा पासवर्ड। ओके, नोट नीचे लगा हुआ है जो कि मैंने लगाया था नंबर सेव करने वाला, रिगार्ड्स प्रिंसिपल। ओके, एकदम परफेक्ट मैसेज आया जैसा मैसेज मैं चाह रहा था, है ना। और ये मैसेज की प्रेजेंस बता रही है कि ऑटोमेशन जो है हमारा सेट हो गया। जस्ट अब हमें सेव पे क्लिक करना है और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब पूरा काम सॉफ्टवेयर करेगा। क्या करेगा सॉफ्टवेयर अभी बता देता हूँ। इन सभी स्टेप्स को जो है मिनिमाइज़ करके, है ना, सबसे ऊपर से बता देता हूँ आपको। जब भी आपके जूम में जाके आप कोई मीटिंग क्रिएट करोगे जिसका नाम होगा पीटीएम फॉर क्लास ट्वेल्थ, तो ऑटोमेटिकली इस गूगल शीट्स में मौजूद हर एक पेरेंट्स को, जिनके भी मोबाइल नंबर यहाँ पे मौजूद हैं उनके सामने, उन सभी को ऑटोमेटिकली WhatsApp पे एक इस तरह का मैसेज जो है सेंड हो जाएगा जिसमें आपकी मीटिंग की लिंक भी होगी, आईडी भी होगी, पासवर्ड भी होगा और टाइम भी होगा और डेट भी होगी। ऑटोमेटिकली ये प्रोसेस होगी। अब आपको यहाँ पे देखने की भी ज़रूरत नहीं है, पूरा काम ऑटोमेटिकली होगा। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूं कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.